बल्रामपूर जिले में भू माफियाओं के खिलाफ जिला प्रसाशन की कारवाई लगतार जारी है इसी श्विंखला के तहद उत्रौला एसजियंग ने बड़ी कारवाई करते हुए भू माफियाओं से करिब 3 करोड की सरकारी जमीन खाली कराई तहसील उतरोला के ग्राम जानुका गुजरमे सरकारी तालाब बंजर जमीन पर कुछ लोगों ने अवैद कबजा कर रखा था जिसकी जुआनकारे मिलने पर उबजला अधिकारी संतोष कुमार ओजा ने मामले की जाच कराई तो मामला सही निकला उबजला अधिकारी ने भूमाफियाओं के खिलाफ अभियान के तहट कारवाई शुरू की तथा 17.67 एकड की तालाब पड़ती बंजर भूमी पर जिस पर कारवाई करते हुए उबजला अधिकारी कलीम जसराम वर्मा आधि के नाम पर अनाधिकरित रूप से कबजा कर रखा था जिस पर कारवाई करते हुए उबजला अधिकारी उतरोला संतोष कुमार ओजा द्वारा माननिया सर्वोच नियायले के आदेश के अनुपालन में मुक्त कराई गई जिसकी कीमत लगबक 3 करोड रुपे है उबजला अधिकारी उतरोला द्वारा अपने नियायले में तालाब बंजर परती भूमी पर अनाधिकरित रूप से दर्ज खातेदारों के नाम निरस्थ कर पूरववत तालाब बंजर परती भूमी के खाते में दर्ज कर दिया गया उपजिला अदिकारी उत्रौला ने इस कारवाई से भू माफियाओं में हडकम मच गया है उपजिला-दिकारी संतोष कुमार उज्या ने बताया है कि भू माफियाओं को चिंदित करने का काम किया जा रहा है आगे भी ये कारवाई लगातार जारी रहेगी वहां पे 17 एकड़ तालाब राज सभी लिखों में दर्ज था इसके वारे में शिकायत काफ़ने पर इसकी जांच कराएगी तो प्राथ जांच वरत थी वहां पर इसकी जांच परताल के बाद राज सभी 17 एकड़ जो दों के नाम थे वह निरस्त करकते मूद रूप पर अविजेक में तालाब दर्ज कर दिया गया है उत्तर परदेश की योगी आदित्यनात सरकार माफियाओं के खिलाफ एक्शन में हैं अब तक राज्य में माफियाओं की अर्बों की संपती को जब्त कर लिया गया है और लगतार कारवाई की जा रही है और भू माफियाओं पर इसका डड़ साफ तोर पर देखा जा रहा है पंजाब के स्रु टीवी के लिए बलरामपुर से सलीम सिद्धिकी की रिपोर्ट हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद